हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में मैं अपने यानी कि सिम्टम्स शेयर करने वाली हूँ, जो पांच ठोस लक्षण आपके साथ शेयर करूँगी। हो सकता है इन पांच ठोस लक्षणों में से एक या दो भी आप में मिल गया, आपकी प्रेगनेंसी के लक्षण से मैच कर गया, तो बहुत ही बड़े और सटीक लक्षण माने जाते हैं कि आपका होने वाला बेबी बॉय ही होगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आपको ये लक्षण बेबी बॉय के टाइम ही दिखेंगे। क्योंकि जब भी कोई महिला फर्स्ट बार प्रेगनेंसी कंसीव करती है तो उन्हें प्रेगनेंसी के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं होता है। यदि महिला सेकेंड या थर्ड प्रेगनेंसी कंसीव किया है तो उनको काफ़ी हद तक अनुमान रहता है पहले से सिम्टम्स के बारे में, बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल होगा, क्या क्या सिम्टम्स दिखने से क्या होता है और सिम्टम्स क्यों दिखते हैं, माने कि कुल मिलाकर सारी जानकारियाँ उन्हें पहले से मिल जाती हैं। लेकिन जो महिला फर्स्ट बार प्रेगनेंसी है तो उनको कुछ नहीं पता होता है। तो मैं बता दूं कि मैं अपना फर्स्ट प्रेगनेंसी का सारे तो नहीं, लेकिन हाँ पांच ठोस सिम्टम्स शेयर करूंगी जो मेरे ऊपर सही बैठे थे, सही जचे थे, वही मैं शेयर करूंगी। और इनमें से आपको सिर्फ मैच करना है जो संकेत दिखाता है कि आपका होने वाला बेबी बॉय है। जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो सबसे पहले बहुत ज़्यादा उत्सुकता होता है जानने का कि लड़का होगा या लड़की होगा, क्योंकि फर्स्ट प्रेगनेंसी में ऐसा ही होता है। जिन महिलाओं का पहले से लड़का है वो लड़की का चाहत रखती हैं और जिन महिलाओं का पहले से लड़की है वो लड़का की चाहत रखती है, ताकि उनका फैमिली कंप्लीट हो जाए। फैमिली कंप्लीट करने के लिए बहुत ज़्यादा मन में एक्साइटेड और उत्सुकता बनी रहती है। तो सबसे पहले सिम्टम्स आपको ये देखने के मिलते हैं, जैसे कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान आप सोचेंगे कि ये सिम्टम्स दिखने से क्या बेबी बॉय होने का सच में संकेत माना जाता है। तो मेरे ऊपर ये सही बैठे थे इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है तो सबसे ज़्यादा अपने हस्बैंड से पूछते हो कि होने वाला बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल होगा, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही होता था और कई महिलाओं को मैंने देखा है। तो हमारे ओल्ड वाइफ इस पे अनुभव करते हैं, कई हद तक इसे सही मानते हैं। यदि ये लक्षण दिखता है तो बेबी बॉय होने का संकेत माना जाता है प्रेगनेंसी के दौरान। तो बहुत ज़्यादा आपको जानने की उत्सुकता है तो चलिए आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको यानी कि पेट, आपको पेट के आकार से आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं बेबी बम से कि आपका होने वाला संतान, इस दुनिया में आने वाला संतान बेबी बॉय है।
पेट बिल्कुल अंडे का शेप में निकला हुआ है और ज़्यादा निकला हुआ है, नीचे की तरह लटका हुआ है, तो समझ जाइए कि आपका होने वाला बेबी बॉय है। बेबी होने का बहुत ही पक्के लक्षण माने गए हैं और मेरा प्रेगनेंसी में ये लक्षण मेरे ऊपर सही बैठे थे, इसलिए मैं आपके साथ शेयर करूँ। उसके बाद आपको फेस पे बदलाव आएंगे, जैसे कि आपके यानी कि इस तरीके से आप देख सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दाग धब्बे हो गए फेस में, आपकी सुंदरता कम हो गई है। आप पहले बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते थे, अब आपकी सुंदरता बिल्कुल कम हो गई है। तो लड़का होने का सटीक लक्षण है ये। स्तन के आकार से भी आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं। यदि आपका स्तन कोई भी एक बड़ा शेप में आ गया है और एक छोटा शेप है तो ये भी काफ़ी हद तक माना जाता है कि होने वाला बेबी बॉय है। उसके बाद आप अपने पैरों को और हाथ के शुष्क होना, इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि होने वाला बेबी यानी कि बॉय है। और आप खाने की चीज़ें से भी पता कर सकते हैं, जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा फूड क्रेविंग यानी कि हो रहा है, यानी कि आप बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ें खा रहे हो, चटपटी चीज़ें खा रहे हो, तो ये बहुत ही पक्के लक्षण माने जाते हैं कि आपका होने वाला बेबी बॉय है, क्योंकि यह लक्षण मेरे ऊपर हंड्रेड टेन परसेंट सही बैठे थे। इन पांच लक्षण जो मैं आपके साथ शेयर की हूँ। वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं है लड़के और लड़की में भेदभाव करना, सिर्फ आपकी जिज्ञासा को काम करने के लिए वीडियो बनाई जा रही है। नमस्कार।